Hello students, welcome back to my channel. आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे हाफ ईयरली असेसमेंट का fully solved sample question paper. तो देखिए बच्चों, हाफ ईयरली असेसमेंट में आपका जो क्वेश्चन पेपर होगा वो होगा टोटल 40 मार्क्स का और इसके लिए टाइम दिया जाएगा आपको 90 मिनट्स। तो चलिए पहले पढ़ लेते हैं हम इंस्ट्रक्शंस को। And the first instruction is all questions are compulsory. Second है question number 1 to 15 carry 1 mark each. पहले 10 क्वेश्चंस बच्चों आपके होंगे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस, ओके। उसके बाद 11 टू 15 होंगे आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस। उसके बाद question number 16 to 18 carry 2 marks each, यानी कि क्वेश्चन नंबर 16, 17, 18 ये होंगे आपके 2 मार्कर क्वेश्चन, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 19 टू 21 वो होंगे 3 मार्कर, क्वेश्चन नंबर 19, 20, 21। और उसके बाद लास्ट में होगा question number 22 and 23 carry 5 marks each. Last में होंगे दो ऐसे टाइप क्वेश्चन। तो बच्चों हो सकता है कि इस बार लास्ट में ऐसे टाइप क्वेश्चन में आपका कंपोजिशन वर्क भी आ जाए, ठीक है। तो चलिए एमसीक्यूज़ को देख लेते हैं। अब देखो हम डिस्कशन स्टार्ट करें उससे पहले मैं आपको बता दूं कि आपका जो भी सिलेबस आना है हाफ ईयरली में उसकी वीडियो मैं डाल चुकी हूँ। सभी चैप्टर्स के एमसीक्यूज़ भी हैं Playlist में, जो है मैं आपको लिंक दे दूँगी Playlist का, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप ज़रूर देखिएगा। सभी चैप्टर्स के 2 मार्कर, 3 मार्कर, 5 मार्कर क्वेश्चंस और एमसीक्यूज़ सभी के जो है सारी वीडियोस आपको Playlist Link में मिल जाएंगी, ओके। तो देखते हैं पहला question, what destroyed Lencho's field completely? किस चीज़ ने लैंचो के फील्ड को कम्प्लीटली डिस्ट्रॉय कर दिया था, नष्ट कर दिया था? Options are, A option is animals, B locust, C hailstones and D option is all of these. बहुत ही इजी क्वेश्चन, आई होप आप सही आंसर दे पाएंगे और सही आंसर है option C hailstones. Next is from the chapter The Hundred Dresses. Who protected small children from bullies? कौन थी जो छोटे बच्चों को बुलीज से प्रोटेक्ट करती थी? बुलीज मीन्स जो अपना रोब जमाते हैं, धोस जमाने वाले बच्चे। Options are Wanda, Peggy, Maddie, Miss Mason. और इसका सही आंसर है बच्चों ऑप्शन बी पैगी। पैगी जो बहुत ही पॉपुलर थी और जो है बहुत सारे बच्चे उसको पसंद करते थे, रिच थी वो। Next question is how old was Anne Frank? ये क्वेश्चन है from the diary of Anne Frank chapter से। एन कितने साल की थी? ऑप्शंस हैं 10, 11, 12, 13 और इसका सही आंसर है बच्चों option D, Anne Frank was 13 years old.
Next question, what is brilliant in the poem A Tiger in the Zoo? A Tiger in the Zoo में किस चीज़ को ब्रिलियंट कहा गया है, चमकता हुआ कहा गया है? Option A the stars, B the tiger's eyes, C neither A nor B, D both A and B. और सही आंसर है option D both A and B. Next is which animal is described as a noble wild beast? ये क्वेश्चन लिया गया बच्चों आपकी poem how to tell wild animal से। ओके, तो कौन से एनिमल को पोएट ने नोबल वाइल्ड बीस्ट कहा है? Chameleon, the Asian lion, the Bengal tiger, crocodile. और सोचो बच्चों, इसका सही आंसर होगा option C the Bengal tiger. ठीक है, तो ये क्वेश्चंस ले लिए मैंने फर्स्ट फ्लाइट में पोएट्री सेक्शन से, प्रोज सेक्शन से। अब देखो एमसीक्यूज आ रहे हैं टेन, तो आगे मैंने आपके क्वेश्चंस लिए हैं इंग्लिश ग्रामर के जितने भी टॉपिक्स आने हैं उनमें से। Okay, fill in the blank with the correct form of the verb. पहला क्वेश्चन मैंने लिया है टेंस पर बेस्ड और सेंटेंस है when I entered her room she blank play the piano. जब मैं उसके रूम में गया वह पियानो प्ले। ओके, ऑप्शन पढ़ लेते हैं पहले। इज प्लेइंग बजा रही है, वॉज प्लेइंग बजा रही थी, हैड बीन प्लेइंग या फिर हैज़ बीन प्लेइंग। देखो टेंस के एमसीक्यूज़ जो है वो वीडियो भी आप आराम से जो है देख सकते हैं, उसमें सारे रूल्स बताए हैं मैंने, सारे मेन रूल्स जो है रिवाइज करवा दिए हैं, तो वीडियो भी ज़रूर देखिएगा। इसमें सही आंसर है option B was playing. When I entered her room she was playing the piano. एक क्वेश्चन हो गया हमारा टेंस पर बेस्ड। अगला है आर्टिकल पर based. Fill in the blank with the correct article. My sister is blank M A in English. Options हैं a, the, an, no article. अब देखो इसमें रूल क्या है कि जिस भी वर्ड से के साथ हमने आर्टिकल लगाना है उस वर्ड को प्रोनाउंस करते हुए कौन सी साउंड आ रही है। तो जब हम एम ए बोलते हैं तो ए वाउल की साउंड है, इसीलिए यहाँ पर आएगा an. Option C, my sister is an M A in English. अगला क्वेश्चन है हमारा नरेशन पर बेस्ड, डायरेक्ट इनडायरेक्ट स्पीच पर based. He says to Leela, my brother always takes tea in the morning. ठीक है, अब देखो रिपोर्टिंग जो वर्ब है वो प्रेजेंट टेंस में है, ही सेज टू लीला। तो आपको ये देखना है, जितने भी ऑप्शन दे रखे हैं यहाँ पे चार ऑप्शन है, तो उनमें से सबसे पहले ये देखिए कि सेज टू चेंज होगा टेल्स में, तो कौन से ऑप्शन में दिया गया है? ए ऑप्शन में देखो ही आस्क्ड लीला, आगे हमने पढ़ने की ज़रूरत ही नहीं है, ए ऑप्शन गलत हो गया। बी He exclaimed with sorrow, ये भी गलत हो गया। C he tells Leela, D he tells Leela. तो हमारा सही आंसर तो होगा ऑप्शन सी और डी में से ही कोई। अब आगे देखो सेंटेंस को पढ़ते हैं। He says to Leela my brother always takes tea in the morning. अब क्योंकि रिपोर्टिंग वर्ब प्रेजेंट टेंस में हो गई तो नेक्स्ट रूल ये होगा कि रिपोर्टेड स्पीच का टेंस जो है वो चेंज नहीं होगा। ओके, इट मीन्स टेक्स जो ये वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है ये टेक्स ही रहेगी। तो देखो कौन से ऑप्शन में दी गई है, सी में he tells Leela that his brother always took, तो टेंस चेंज कर दिया, इसका मतलब ऑप्शन सी भी गलत हो गया है। अब बचा है हमारे पास option D, he tells Leela that his brother always takes tea in the morning. ये बिल्कुल ठीक है। तीन चेंज होने थे बच्चों यहाँ पे। देखो ही सेज टू लीला है, ये चेंज हो गया ही टेल्स लीला में, कोमा इन्वर्टेड कोमास को हटा के दैट लग गया है। माई ब्रदर फर्स्ट पर्सन हो गया ये, तो ये चेंज हो जाएगा ही के अकॉर्डिंग हिज ब्रदर, और बाकी टेंस में कोई चेंज नहीं होना। So option D is right. तो नरेशन पर भी एमसीक्यूज की प्रैक्टिस कर सकते हैं आप, ठीक है, वीडियो दी हुई है मैंने। नेक्स्ट है fill in the blank with the correct modal. If you worked hard you blank pass. अब देखो ये सबॉर्डिनेट क्लोज है, इफ़ वाली क्लोज है, इसमें टेंस कौन सा दिया गया है, वर्ब की सेकंड फॉर्म है, पास्ट में है ये। If you worked hard you blank pass. तो अगर सबॉर्डिनेट क्लोज पास्ट टेंस में होती है, इफ़ वाली क्लोज यहाँ पे पास्ट टेंस में है, तो मेन क्लोज में आएगा। क्या आएगा, पहले ऑप्शन देख लो, should, must, would, need. Option C is right, would आएगा यहाँ पे। If you worked hard you would pass. Okay, next हो गया है आपका क्लोज पर based. Change the following simple sentence into complex sentence using adjective clause. I can not understand the hard sum. A option है I can not understand the sum who is hard. अब देखो सम के लिए हु यूज नहीं करते हैं, तो ए ऑप्शन गलत हो गया। I can not understand the sum whose is hard, बिल्कुल सेंस नहीं बन रही है, बी गलत हो गया। I can not understand the sum which is hard, yes option C is right. Sum के लिए विच यूज़ किया जा सकता है। एडजेक्टिव क्लोज भी हो गई है। तो आपके पहले दस क्वेश्चंस हो गए एमसीक्यूज और इलेवन टू फिफ्टीन होंगे आपके ऑब्जेक्टिव, जिनमें टू और थ्री वर्ड्स में या एक सेंटेंस में आंसर देना भी हो सकता है। तो ये देखिए, ये मैंने लिया आपके सप्लीमेंट्री रीडर बुक पर। अब देखो आपके क्वेश्चन पेपर का पैटर्न कुछ भी हो सकता है, ये हम एक आइडिया लगा रहे हैं कि किस तरीके से क्वेश्चंस आ सकते हैं। Question number eleven, for what had Mister Loisel saved four hundred francs. ये क्वेश्चन लिया गया है द नेकलेस से। किस पर्पज़ के लिए मिस्टर लॉइजल ने फोर हंड्रेड फ्रैंक्स सेव की थी? Answer is to buy a gun, उनको एक गन खरीदनी थी।
नेक्स्ट है, what did Richard Ebright start collecting in his childhood? Richard बचपन से ही क्या जो है कलेक्ट करने लग गए थे? Answer is coins, rocks and butterflies. Next is, who is the writer of the chapter a question of trust? A question of trust इस चैप्टर के राइटर का नाम बताना है। Answer is Victor Canning. Question number 14, who came to meet Ausable? Ausable से मिलने कौन आया था?
ये क्वेश्चन लिया गया है द मिडनाइट विजिटर चैप्टर से। इसमें ऑसिबल से मिलने के लिए आता है फाउलर, जो कि स्टार्टिंग में तो थोड़ा सा निराश हो जाता है, बट बाद में ऑसिबल के इंटेलेक्ट को देखकर वो बहुत ही ज़्यादा इम्प्रेस होता है। ऑसिबल झूठी कहानी बना के मैक्स से पीछा छुड़वा लेता है।
Question number 15, for how many days did the doctor give no food to Tricki? James Herriot ने ट्रिकी को फूड नहीं दिया था, कितने दिन के लिए? दो दिन के लिए। दो दिन तक उन्होंने कोई भोजन नहीं दिया। आंसर होगा फॉर टू डेज। ठीक है, तो ये हो गए आपके वन मार्कर क्वेश्चंस। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 16, 17, 18 ये होंगे दो दो नंबर के। तो यहाँ पर मैंने आपकी ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस हो सके इसीलिए क्वेश्चन नंबर 16 में चॉइस दे दी है, बट क्वेश्चन पेपर में कोई चॉइस नहीं आएगी। ठीक है, तो देखो, what does the poet say about the ending of the world, और write a brief summary of the poem Fire and Ice. ठीक है, बिल्कुल सिंपल सेंटेंसेस में मैंने आपके लिए आंसर फ्रेम किए हैं ये। The poem Fire and Ice meditates upon ending of the world. इस पोएम में दुनिया कैसे ख़त्म होगी, उसकी एंडिंग कैसे होगी, उसी के बारे में चर्चा की गई है। The poet says that both fire and ice can destroy the world. अब फायर डिज़ायर का सिंबल है, आइस नफरत का, हेट्रेड का सिंबल है, तो वो हमने ब्रैकेट में बता दिया। So we must think about how to save the world. एक तरीके से थीम बता दी है मैंने, इसलिए हमें ये सोचना चाहिए कि दुनिया को कैसे बचाना है। बहुत ही सिंपल सेंटेंसेस में समरी दे दी है हमने, और जो है कुछ भी जिस भी लैंग्वेज में पूछा गया है पोएट क्या कहते हैं दुनिया के एंडिंग के बारे में, उसका आंसर भी हो गया है। अब मैं रिपीट कर रही हूँ कि मैंने आपकी ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस के लिए यहाँ पर ऑप्शन दिए हैं, क्वेश्चन पेपर में ऑप्शन नहीं आएंगे, चॉइस नहीं आएगी, आई मीन टू से। देखो इसमें चॉइस है, what does Amanda wish to become. Amanda क्या बनना चाहती है? अमांडा एक टीनेजर गर्ल है, उसे आज़ादी बहुत पसंद है। कभी वो जलपरी बनना चाहती है, कभी एक अनाथ बच्चा बनना चाहती है, और कभी रैपुंजल नाम की प्रिंसेस बनना चाहती है। Amanda is a teenager girl, she loves freedom, she wishes to become a mermaid, an orphan and a princess named Rapunzel. फिर मैंने आपको चॉइस दे दी है, एक और आपकी क्वेश्चन की तैयारी हो जाएगी। Why does the poet want to live with animals? Walt Whitman.
पोएट हैं एनिमल्स पोएम के। पोएट एनिमल्स के साथ क्यों रहना चाहते हैं? क्योंकि उनको क्या लगता है एनिमल्स क्या हैं, वो हैप्पी रहते हैं, पीसफुल हैं, सेटिस्फाइड हैं, कभी अपनी कंडीशन की शिकायत नहीं करते और वे इंसानों से कहीं बेहतर हैं। The poet wants to live with animals because they always remain happy, peaceful and satisfied. They never complain about their condition. They are much better than human beings. तो ये क्वेश्चन नंबर 16 में मैंने आपके तीन क्वेश्चन की तैयारी करवा दी है। वैसे बच्चों मैं आपको बता दूं कि 2 मार्कर 3 मार्कर क्वेश्चंस की भी एक अलग से वीडियो बनाई हुई है मैंने। ये सेट 1 के लिए आपकी तैयारी करवाई थी, उस समय बनाई थी, तो आप उसमें भी सारे क्वेश्चंस को जो है अच्छे से रिवाइज कर सकते हैं। फर्स्ट फ्लाइट और सप्लीमेंट्री रीडर सारे जो है दोनों ही बुक के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैंने इसमें डिस्कस किए थे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। Question number 17, why does Anne Frank keep a diary? Anne एक डायरी क्यों रखती है, क्यों रखना चाहती है वो? Anne Frank has no true friend. Anne Frank का कोई सच्चा मित्र नहीं है। With whom she can share her inner feelings, जिसके साथ वो अपने मन की भावनाओं को शेयर कर सके। She feels that paper has more patience than human beings. उसे ये भी महसूस होता है कि इंसानों की तुलना में पेपर में, कागज़ में ज़्यादा धैर्य होता है, इसीलिए वो एक डायरी रखती है और इसका नाम किटी रखती है। Next is, what was the reaction of Maddie when she found that Wanda had left their city? Maddie ने कैसा रिएक्ट किया, कैसा फील किया जब उसे पता लगा कि वांडा उनका शहर छोड़ के जा चुकी है? Maddie felt very sad to find that Wanda would not come to school any more. Maddie ने बहुत उदास महसूस किया जब उसे ये पता लगा कि वांडा अब उनके स्कूल में और नहीं आने वाली और दिनों में। She wanted to tell Wanda that she had never meant to hurt her feelings. अब वो वांडा से मिलना चाहती थी, उसे बताना चाहती थी कि अरे मैं तुम्हें कभी भी हर्ट नहीं करना चाहती थी। She wanted to say sorry for her behaviour. वो अपने व्यवहार के लिए वांडा को सॉरी कहना चाहती थी। और अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 19, 20, 21, 3 मार्कर क्वेश्चंस। ठीक है, ये मैंने ले लिया आपके सप्लीमेंट्री रीडर बुक से। What do you think is the meaning of the phrase honour among thieves? What does Horace say about this concept? Honour among thieves इस कॉन्सेप्ट का क्या मतलब है और होरेस डैनबी इस कॉन्सेप्ट के बारे में क्या सोचता है, क्या कहता है? The phrase honour among thieves means that thieves never betray one another. इस फ्रेज का मतलब है कि चोर आपस में एक दूसरे को कभी भी धोखा नहीं देते। They have their own code of conduct. उनका व्यवहार का अपना ही एक नियम होता है। They remain honest to one another. वे एक दूसरे के प्रति ईमानदार रहते हैं। But Horace does not believe this concept. लेकिन होरेस तो जो है इस कॉन्सेप्ट में यकीन ही नहीं रखता, क्योंकि उसको तो खुद ही दूसरे चोर ने धोखा दिया था, because he is cheated by another thief.
Next is why does Matilda always remain unhappy? The Necklace से लिया गया क्वेश्चन, मटिल्डा हमेशा जो है उदास रहती है, क्या कारण था? Matilda is born in a family of clerks, she is married to a clerk. अब देखो मटिल्डा पैदा हुई है क्लार्क की फैमिली में और शादी भी उसके क्लार्क से ही हो जाती है। But she has high dreams, लेकिन सपने उसके बहुत ऊँचे, बहुत बड़े। She wants to live a life of comforts, luxury, उसे आराम वाली ज़िंदगी, ऐशो आराम वाली ज़िंदगी चाहिए। But her poverty becomes the cause of her ceaseless suffering, लेकिन उसके लगातार दुखों का, कष्टों का कारण बन जाती है उसकी गरीबी। So she always remains sad, unhappy, इसीलिए वो हमेशा उदास रहती है। Next question is how does James Herriot treat Tricki? James Herriot Tricki का इलाज कैसे करते हैं? Herriot takes Tricki to his hospital, he gives him no food for two days. पहली बात तो वो उसको अपने हॉस्पिटल में ले जाते हैं, फिर दो दिन तक उसको कोई खाना नहीं देते, बल्कि उसको खूब सारी एक्सरसाइज करवाते हैं। और उसका रिजल्ट क्या होता है? As a result he is changed, transformed into a hard muscled and energetic dog. अब वो जो है सारा मोटापा उसका ख़त्म हो जाता है, अब वो चुस्त एनर्जेटिक डॉग बन जाता है। And Mrs Pumphrey considers it as a triumph of surgery, लेकिन मिसेस पम्फ्री को लगता है कि सर्जरी की जीत हुई है, इसी वजह से वो अब उसका जो है डॉग ठीक हो गया है। और लास्ट में बच्चों आते हैं ऐसे टाइप क्वेश्चन। देखो अब क्वेश्चन पेपर का फॉर्मेट कुछ भी हो सकता है, तो यहाँ पर पहले दो ऐसे टाइप क्वेश्चन मैंने ले लिए हैं फर्स्ट फ्लाइट से। इस वीडियो का लिंक मैं आपको दे दूँगी। सभी चैप्टर्स के ऐसे टाइप क्वेश्चन मैंने एक वीडियो में ऐसे बनाए हुए हैं, तो वहाँ से आप सारी तैयारी कर सकते हैं। अब देखो इसमें मैंने लिया है लेंचोज फेथ इन गॉड, ये स्टोरी यानी कि फर्स्ट चैप्टर से, और चॉइस दिया आपको एन फ्रैंक लाइफ के जो है स्केच देना है, एन फ्रैंक की लाइफ के बारे में बताना है। तो सभी चैप्टर्स के ऐसे टाइप क्वेश्चन आप इस वीडियो में जो मैं लिंक दूंगी उससे आप देख सकते हैं। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक ज़रूर देखिएगा बच्चों, सारी प्लेलिस्ट का लिंक मैं आपको दे दूंगी। नेक्स्ट देखो, क्योंकि 40 मार्क्स का है और ऐसे टाइप क्वेश्चन दो आने हैं तो कंपोजिशन वर्क भी आ सकता है। तो बच्चों एक वीडियो है जिसमें मैंने आपको सारे ही कंपोजिशन वर्क इकट्ठे ही करवाए हुए हैं, तो वो भी आप ज़रूर देखिएगा। इसमें चॉइस दी हुई है मैंने आपको, write in brief the summary of the story the necklace, वो देखिए आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, यहाँ से आप कर लीजिएगा, और नहीं तो जो मैं वीडियो का लिंक दूंगी उसमें भी आप अच्छे से देख सकते हैं। अगला दिया है develop a story with the help of given outlines, a lion lion sleeping, a mouse, the mouse begged, आपको स्टोरी याद आ गई होगी। डू गुड हैव गुड का मॉरल बनेगा इसमें, ठीक है। तो आप इस स्टोरी को अच्छे से डेवलप कर सकते हैं। तो इस तरीके से आज की इस वीडियो में हमने डिस्कस किया है fully solved sample question paper. तो आज की डिस्कशन यहीं पे ख़त्म होती है। अच्छे से तैयारी कीजिएगा, पेपर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you very much for watching this video and best of luck to all of you.